हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके जीके के महत्वपूर्ण सत्तर एमसीक्यू करेंगे, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में बहुत ही मदद मिलेगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि शंख संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया था? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन है कि रेडियम की खोज किसने की थी? तो पियरे और मैरी क्यूरी के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि नील नदी का उपहार कौन सा देश कहलाता है? तो मिस्र देश को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सापेक्षता का सिद्धांत किसने खोजा था? तो एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा खोजा गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध किस आंदोलन से है? तो चिपको आंदोलन से इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन है कि अमजद अली खां कौन से वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो सरोद वाद्य यंत्र बजाते हैं। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि किस ग्रह के चारों ओर वलय पाया जाता है? तो शनि ग्रह के चारों ओर आपका वलय पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सात पहाड़ियों का नगर कौन सा कहलाता है? तो रोम को सात पहाड़ियों का नगर कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि पन्ना जो कि आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है, यह आपके किस लिए प्रसिद्ध है? तो पन्ना आपके हीरा के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में सोने की खान कहाँ पाई जाती है? तो कोलार जो कि आपके कर्नाटक राज्य में स्थित है, यहाँ पर पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान में आपकी बारह अनुसूचियां हैं। जब संविधान बना था उस समय आठ अनुसूचियां थी, लेकिन वर्तमान में अगर बात की जाए तो बारह अनुसूची है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अमेरिका की खोज किसने की थी? तो अमेरिका की खोज आपके कोलंबस के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि घाना देश का पुराना नाम क्या था? तो गोल्ड कोस्ट इसका नाम था। अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सर्वाधिक शाखाओं वाला बैंक कौन सा है? तो भारतीय स्टेट बैंक है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सफ़ेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है? तो थाईलैंड को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात आपका जोग या गरसोप्पा जलप्रपात है, जो कि आपकी शरावती नदी पर स्थित है और किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि कंगारू किस देश में राष्ट्रीय चिन्ह माना जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया देश का राष्ट्रीय चिन्ह आपका कंगारू है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध आपके तबला वादक से है।
इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध द्वारा देह त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो इसे हम महापरिनिर्वाण के नाम से जानते हैं। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि प्रथम बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके शासनकाल में हुआ था? तो देखिए कब हुआ था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो राजगृह में हुआ था। और किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये आपके अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो सूर्य की सतह का तापमान आपके 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला क्वेश्चन है कि सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया था। राष्ट्रपति यदि इस्तीफा देना चाहे तो किसे सौंपेगा? तो उपराष्ट्रपति को सौंपेगा। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि किस राज्य में लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं? तो उत्तर प्रदेश राज्य में आपकी लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं। कितनी सीट है? तो आपका 80 सीट है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भगवान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो कुंडलग्राम वैशाली में हुआ था महावीर स्वामी का जन्म। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने कोण पर झुकी हुई है? तो साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? तो 21 परसेंट आपका ऑक्सीजन पाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है? तो जीरो परसेंट जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा, ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? तो bihar में लगता है। और bihar में कहाँ पर लगता है? तो सोनपुर में लगता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अष्टाध्यायी किसने लिखी है? तो अष्टाध्यायी जो पुस्तक है ये आपके पाणिनि जी के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट आपका टंगस्टन का बना होता है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा कि बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? तो टंगस्टन से बना होता है। अगला क्वेश्चन है कि त्रिपिटक किस धर्म के ग्रंथ है और किस भाषा में लिखा गया है? तो यह आपके बौद्ध धर्म का ग्रंथ है और पाली भाषा में लिखा गया है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि गुजरात से गोवा तक समुद्री तट क्या कहलाता है? तो इसे हम कोंकण के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? तो 324 द्वीप हैं। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तो छः माह की अवधि हो सकती है। अगला क्वेश्चन है कि ऋतु संहार, कुमार संभवम और रघुवंशम किसकी रचना है? तो ये तीनों आपकी कालिदास की रचना है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो ये आपके महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम के रथ रथ मंदिर किसने बनाए थे? तो पल्लव राजा नरसिंह वर्मन के द्वारा बनाया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य में स्थित है। सांभर झील जिससे नमक बनता है किस राज्य में स्थित है? तो सांभर झील आपके राजस्थान राज्य में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि गुलाम वंश का कौन सा शासक चौगान यानी कि पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर इनकी मृत्यु हो गई थी? तो उसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक था। अगला क्वेश्चन है कि महमूद गजनी ने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था? तो 1024 या 1025 बोलिए, इसी ईस्वी के टाइम इसने लूटा था। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा अभयारण्य एक सिंह वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है? तो कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान आपका प्रसिद्ध है, जो कि आपके असम राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि रिपब्लिक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो प्लेटो के द्वारा लिखा गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि तैमूर लंग ने दिल्ली को कब लूटा था? तो तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में लूटा था। अगला क्वेश्चन है कि शेर शाह सूरी को कहाँ दफनाया गया था, यानी कि इनका मकबरा कहाँ है? तो सासाराम में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो जेम्स चैडविक के द्वारा न्यूट्रॉन की खोज किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो भारी पानी और ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि एनसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1948 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि गीत गोविंद किसने लिखी है? तो जयदेव के द्वारा लिखा गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासकों के द्वारा बनाया गया है? तो चंदेल शासकों के द्वारा बनाया गया है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी? तो हरिहर और बुक्का दो भाई थे, इनके द्वारा ही किया गया था। और कब किया गया था? तो 1336 ईस्वी में किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि घाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो आपके राजस्थान में स्थित है। और राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? तो भरतपुर जगह पर स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? तो कच्छ के रण यानी कि गुजरात में पाए जाते हैं। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मीन कैम्फ यानी कि मेरा संघर्ष किसकी जीवनी है? तो हिटलर की जीवनी है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि दास कैपिटल किसकी रचना है? तो कार्ल मार्क्स की रचना है।
इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये आपके तारापुर में किया गया था, जो कि आपके महाराष्ट्र में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि शांति निकेतन शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो शांति निकेतन की स्थापना आपके रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर से किया गया था और उन्नीस सौ उनहत्तर में ही आपका इसरो की स्थापना किया गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? तो तीन दशमलव पाँच जीरो परसेंट होती है, तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा।